आज पी एम सर से बात करके हमें बहुत अच्छा लगा, मेरा मेडल नहीं हाया, मेरा हाड लग था, पर सर किर से बात करके हमें बहुत ही अच्छा लगा हार जीत एक अलग मेंटर है पर हमें प्रालिम्पिड में पार्टिसिपेट करना हुई हमारे लिए बहुत बड़ी बात है अभी मैडल आने के बाद में जब मैं उनसे परस्नली मिली मैंने उनको मेरा जो फर्स टार्गेट था जिसके उपर मैंने पहली बार 10.9 शुट किया था वो टार्गेट गिफ्ट किया उन्होंने उसको बहुत ही शालीनता से एक्सेप्ट किया मेरे बच्चों के बारे में पूछा मतलब हमारे देश के प्रधानमंत्री है और उन्होंने उन्हें हमारे बारे में हमारी फैमिली के बारे में हर एक चीज पता है वो हमसे उसके बारे में डिसकेशन कर रहे हैं तो एक बहुत ही अच्छी फीलिंग आई मुझे मिलते ही उन्होंने मुझे मुझे से का कि हरविंदर आप केतों में प्रैक्टिस करते थे और आपने देश के लिए मैडल जीता है बाचीर परदान मंत्री जी से जब मिले तो एक तो मैंने उनको अपना एरो गिफ्ट किया जो वहां पर मैंने चलाए थे मुझे मिलते ही उन्होंने मुझे मुझे से का कि हरविंदर आप केतों में प्रैक्टिस करते थे और आपने देश के लिए मैडल जीता क्योंकि कोवीड के दौरान की मेरी फोटो काफी वारेल हो दी कि जब और कुछ पहां भी जे ब direction । उट्स अजित करेंगे। उन्हें सबीने उनके साथ शेयर किया बाते हुई बहुत सारी उन्होंने परसनल टाइम दिया मैं एशन गेम से एशन गेम से पार्सिपेट करके आई थी तब भी मैंने एक्सपेक्ट किया था कि मैं अच्छा परफॉर्मेंस दूंगी और उनसे परसनली मिलूंगी लेकिन वो टार्गेट गिफ्ट किया उन्होंने उसको बहुत ही शालीनता से एक्सेप्ट किया और मेरे बच्चों के बारे में पूछा मतलब हमारे देश के प्रधानमंत्री है और उन्होंने उन्हें हमारे बारे में हमारी फैमिली के बारे में हर एक चीज पता है वो हमसे उसके कर रहे हैं तो एक बहुत यह अच्छी फीलिंग आई कि' हमारे बारे में अच्छे से जानते हैं तो मुझे बहुत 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 अच्छ लगा अज पीएम सrr से बात करके हमें बहुत अच्छ眉 लगा वैसे मैं सैकंड बार पैरा लि便 Sydmy मेरा मेडल नहीं हाया मेरा हाड लग था पर सरकिर से बात करके हमें बहुत ही अच्छा लगा कि हार जीत एक अलग मैटर है पर हमें पारालिम्पिक में पार्टिसिपेट करना होई हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और सरसे बात करके इतना मोटिवेशन मिला कि हम सेकंड बार हमारा ओलम्पिक में सेलेक्शन होगा तो हम हंड्रेट पर्शन मेडल ला सके ऐसा में करूंगी